दोस्तों मेरी आज दिस वीडियो रिपोर्ट वीच आपा गालबात करांगे गैंग्स्टर लॉरेंस बिश्णोई दी किसी जेल या पुलिस हरासत दे विच्चों कीती या करवाई गई टेलिविजन इंट्रिवू जो की नैशनल चैनल एवीपी न्यूज उत्ते आठ महिने पहला प्रसारत होई सी एस इंट्रिव्यू तो बाद पंजाब दे डीजीपी गौरव यादब ने दो टॉप मूस्ट पंजाब दी पुलस दे अधिकारियां यानि कि स्पेशल डीजीपी अते एडीजीपी प्रिजन्स दी एक कमेटी बनाई एस कमेटी दे विच कुछ मुबाइल फोन्स दी दुरवर्तों या कर्मिनल अंसरा या गैंक्स्टरा वननों मुबाइल फोन दे इस्तेमाल उते एक सू मोटो नोटिस लेले आ सी उस अधालत वननों समन कीता गया जवाब तलब कीता गया ते एस टेलिविजन इंट्रिव्यू बारे सवाल जवाब ते आठ मेंने भी तनतोबाद भी एस दो मेंबरी जाज कमेटी ने कुछ भी नहीं किता ओस बग जदो इंट्रिव्यू दा परसारन होया सी जदो एक कमेटियां बैठ दिया ने पंजाब दे डी जी पी गौरव यादव एक टिल्ले जे तरीके देनाल दो अफसनादी कमेटी ब कमेटी हो गया है कमेटी मतलब कम मिटी ते ओसे गालनू बिलकुल सही सावत कारता है इस स्पेशल डीजीपी ते डीजीपी प्रिजन्स दी कमेटी ने कम मिटी करके आठ महीने बाद भी अदालत दे वीच ए अफसर पंजाब पोलस दे ओ टॉप दे अधिकारी जिना नो हर असर्शन हर गालबाद दे विच एक संसा सी यानि कि एक शक सी होना थे कई गंबीर सवाल खड़े हो जान्दे ने पंजाब अते हर्याना हाई कोड़े सामने भी ए जड़े अफसर सी ए लोले बान के क्यों खड़े रहे इना कोलों की लॉरेंस बिश्णोई या संबंदत पतरकार तो पुचगिच नहीं हुई या इनने पुचगिच करन दी लोड मैसूस नहीं किती पंजाब दे डीजीपी गौरव यादव उसे दिन जिस दिन इस इंटर्व्यू दा परसारन होंता है गौरव यादव नों सुते सपश्णी करन देना पहनता है गौरव यादव जो की बैक टू बैक एस इंटर्व्यू मामले दे विच जलालत चाल चुके ने व्यक्तिगत तौर होते है ओही डीजीपी आठ महीने इना टॉप दे अधिकारियां तो एक बहुत ही सिंपल ते सधारण जे मामले दी जाज करवानी पानते है उल्टा हुंदा की है पंजाब दे डीजीपी गौरव यादव ते स्पेशल डीजी ए डीजीपी प्रिजन्स वर गे इस पद्दर दे अधिकारियां नो पुलस विच परती किसने किता आजे सवाल इस वास्ते एना दी काबलीत उत्ते सवाल इस वास्ते खड़े हो रेने हलाकि काबलीत दा विशा नहीं है जिस विच प्रायम FSI दो इंटर्व्यूज छापिकंदियाने प्रकाशत हो जादियाने उना इंटर्व्यूज नो पॉसिबली एक जेल तो कीता गया इस मामले दे विच एक FIR दर्च होके पहला अपनी रिपोर्ट विच किया सी कि एक थानेदार पद्दर दी एक ASI LED पंज इसकोल दिती, कनून दिती, ते ना ही मैंनो लगदा है वो पत्रकार मुकर सकदा है या मुनकर होड़ सकता है, कनून दी कोई भी जेही कलॉज नहीं है जो की पत्रकार तो इस इंटर्वू दी तरीक ना पुछ सकनी होवे, या फिर लॉरेस विश्नुई इस दबारे कुछ दासना सकदा होवे, ते हो सकदा उसने गल्ला बाता दसियां भी होन, या फिर जे उसने नहीं दसियां, उन्हें एस जाच टीम नो गुमरा कीता, उस तिथी दे विच एस जाच टीम दी अपनी नियत या अपना इरादा सचाई तक पहुंचन दा, वो एक बहुत बड़े पे कीता ज़रूर हो सकदा है, लेकिन उसनों छुपाण दी कोशिश नहीं कीती, क्योंकि उता इंटर्व्यू पब्लिक डोमेन दे विच आगी, करोडा लोखा ने इंटर्व्यू बेख ली, तो इनना ने जो भी कीता, इना ने पब्लिक डोमेन दे विच रखन दी नियत द इसने पिच्छे था, यह कोई मनुर्वथ, चंगा माडा कोई मकसद सी, तो की सी, अज पंजाब पुलस ने ए सब्मिशन पंजाबते हराना हाइकोट देगे, दित्ती जी की, जल साम तो पुछा, जल साम असी एंटर्व्यू नो तो उसे डिलीट कर दो, जल साम ने कहता, मा इसने पिच्छे थे, डीजी पी, प्रबोध कुमार, निलामबरी, जगादरे, एक होर एएजी पंदर दे दिकारी हैगेने, शेडी एजी हैगेने, ते एस राहुल, एतिन आईपिए से दिकारियां दी, एक SIT, जो की हाई कोट नो हुन रिपोर्ट करेगी, ओ बठाई गई थी, क्योंकि तुसी ए देखो कि पंजाब ते हर्याना हाई कोट केड़े IPS अफसरा नो लेके एक Special Investigation Team बनाके उसनो खुद मॉनिटर करेगी, इस सरकाना दे कमने, अज मुख मंतरी सूबे दा, सूबे दा, ग्रह मंतरी ते सूबे दा, जेल मंतरी पगवानत मान है, पंजाब किसे पूलस कस्टिडी बिच करवाई गई, ए प्राइमा फिसाई, वॉयलेशन सी कनून दी ते, इस उते के FIR बन दी सी, लेकिन अठ महीने तक पंजाब दे DGP, तो पंजाब दे जेडे दे दो, बहुत ही महकां का काबल DGP हैगे ने, उना DGP इस नो करे ए लोड महसूस अठ महीने तक इना अफसरा ने इस मामले ती जांच ही नहीं कीती, इना दी नियती ने इसी खास करके DGP गौरव यादव, जो कि उसे दिन जिस दिन इंटर्व्यू पर काश्य थून दी है, जिस दिन प्रेस कॉंफरेंस दे सामने उनने कहा कि पंजाब दी जेल जो इंटर अमरित पाल सिंग दी गिरफतारी नो लाएके जिस पदर दे उते पुलिस दी दवश होई, पत्रकारां ते सोशल मीडिया चैनल ना नो ब्लैक आउट करन यानो ते ट्विटर हैंड ना नो होल्ड करन ते इलाबा, पत्रकारां तक दे करां तक जा जा जाके पुलिस ने अमला ते तुसी मीडिया दे कोई दबा नहीं पाना, तुसी ओना संबंदत पत्रकार साहबान तो बहुती आदब ते अदर अदम ने नाल पोचना है कि जनाब तुसी इंटर्व्यू कदों किती, कित्थे किती, मैं यह नहीं कहनदा कि किसी पत्रकार नो मजगूर किता जा स जिना दे पल्ले कुछ नहीं सी, जिना ने आठमें नितक कीता ही कुछ नहीं, मैं कहांगा डखा तक नहीं तोड़ेया ते जहे लवरेंस विश्णोई तो इनाने पुछ्या भी, पोच्चिकिच कीती भी, उन्हें जो जवाब दिते इनाने मानले, ते बहुती अंकन्विंस तरीके देनाल, एक ताउन दना तुसी अपरादी तो पोच्चिकिच कीती है, उस तो बाद थोड़े यकीन होंदा है, आफट आल एन्ने ने सालना दे थोड़े तजर्बे, जेड़े ओध्यां ते जेड़े कुरुसियां ते तुसी बैठे हो, एस तजर्बे दा ते एस कोई आज गुरेज नहीं है, एस चीनु कहन दे बिच मैंनू कोई संकोच नहीं है कि पंजाब दे डीजीपी ते पंजाब दे इना तिन अफसरा ने पंजाब पुलस ना डबोता है, पंजाब पुलस दी इन्वेस्टिगेशन करन दी समरत था, उना दी किसे वी मामले दी प बनाई है, एक किड़े के बड़े अफसरा दी, ते किड़े के काबल अफसरा दी एससाइटी होएगी, जो कि जांच करेगी, ते जे इसससाइटी ने ताथ कड़ते, वैस ता मनों इसससाइटी दो भी की खास जादा उमीदा है गिया ने, नहीं नहीं है गिया ने, क्योंकि इस मामले नों बहुत हलके तरीके देना लेके या कहले कि जान बुझ के इस मामले दी तफ्तीश करना ही ना चांदे होन। उस तो बाद केड़ा IPS अफसर, केड़ा पुलस अफसर होएगा जड़ा की मामले दी तह तक पहुंच सकेगा। एक थानेधार दी इन्वेस्टिगेशन जो की कुछ केंटेयां दा काम सी उस नों तुसी आठ-ठ-ठ महिने तक लटकाता नौ मिने चिक न्याना जाम पहन दा थे एना तो आठ मिने तक एना दी जेलना तो होई उस इंटरव्यू दे बारे मालूमा आते बेसिक डिटेल जोनों मैटा डेटा कहा जानदा है ओनी पता लग पाई सदके जाईए जही पुलस देते सदके जाईए जही डीजीपी दे जो की पंजाब दे वैस्ता कारज कारी थे एक्टिंग डीजीपी ने अज मैं एक सवाल चुकना चाना है जो की मैं पहला कदे भी नहीं चुक्या थे मैं नहीं चानदा कि मैं किसी भी अफसर उस दी काबली है तो उस दी नहीं है तो उस दी मंच्छा तेखो सारे पुलस अफसर मैंनो लग दा समराथ ने काम कार सकते और जो मैं हिंदीज किया जाना है कोई कुछ तो मजबूरियां होंगी यूहीं कोई बेवफा नहीं होता हुन मैं थे कहांगा कि कुछ ता मजबूरियां होन गिया एमें कोई लोला नहीं बाढ़ जाना तो जिस तरीके दिना बचारे बाढ़के बैठेने मैं अगेन कहांग चाहे ना दी काबलेदी कमी ला लिए, चाहे ना दी माडी नियत ला लिए, चाहे ना दी कम ना करन दी मन्शा लगा लिए, यह दे पिछे कारण X, Y, Z कुछ भी हो सकते हैं। ओ इना DGP पदर दे, इना IPS अफसरा दी बढ़ दे, जिना ने खुद चाहर्ज कमीटियां बठाईयां, खुदे पड़ताला करवाईयां, FIR क्यों नहीं दर्ज करा पांदे, क्यों तुसी के सदारण जी पुछ किछ पत्रकार तो नहीं कर पांदे। पुछ भी खुलासा, जेड़ा भी होया थी, ठीक है तुसी कंकलूड नहीं कर पाए। अदालते सामने अदालत नहीं जानन दी की लोड नहीं सी, कि गैंक्स्टर लॉरेंस बिश्नुई की कहा रहा है, कि वो केड़ी जेल या केड़ी पुलस दी हरासत दे बीची, जिस दिन उसने इंटर्व्यू कंड़ा किती, इस पत्रकार नहीं पुछा जाना चाहता है सी, कि कित्थे सी, ओनी लोकेशन की सी, उसने केड़ी थांते बैट के इंटर्व्यू कंड़ा की थी, यह बड़े सरारन डिटेला सी, जिनियां की पुछनियां बढ़ दियां सी, ते इनों अदालत दे बीच भी फरनिश करना बढ़ दा सी, आज इतुसी स्तितिये वेखो, अपनी दो-तिन रिपोर्टा पहला, अपना रिपोर्ट पाई है, कि अमेरिका दे बीच बैट के कारोबारियां नों बिजनसमेन नों लौरेंस बिश्नोई दे ना दे उते तमकियां नहीं लग रही हैं, बलकि लौरेंस बिश्नोई गुजरात दी जेल तो बैट के वीडियो कॉलन जेल या किसी पंजाब पुलिस दे, CIA दे, सेल दे बीच बैट के वीडियो इंटर्व्यू दे दन्दा है, उसनों पूरी फेसिलिटेशन प्रोवाइड कराई जान दिया, उसनों पूरी इस सो विधामा दितनी हैं, उसनों बाद हाई रेजलिशन दे इंटर्व्यू रिकॉ जिनना दे जवाब भी मैंनला दा पत्रकार मों हो दे, या फिर लॉरेंस बिश्नु नों देने ओखे नहीं सन, एथे अपा कुछ सेकेंटली लॉरेंस बिश्नु या ते उस पत्रकार नों साइड दे राख दन्दे हैं, दोवा ने अपना अपना करम जड़ा सी कीता, पत्र जड़े काम करने, तो वो अपना काम करदा पैते उस प्रोजेक्शन दे भी चो उसने टीवी दो इंटर्व्यू देती, दुआ दे अपने करम सी, वो अपने साइड दे रहन, लेकिन पुलस दा की करम सी, इना अफसरादा, इना दी की जिम्मेवारी सी, इना दी डूटी की स अपने डूटी ने तो उसी पूरा नहीं कर पाए, मुद्दा एक खड़ा हो रहा है, गैंक्स्टर ने की किता, पत्रकार ने की किता, सवाल ही नहीं है कि ने, तो उसी आठठट महीने तक F.I.R. धरजनी कर दे हो, हाई कोट दे सामने तो उसी बेसिक सवाल नहीं रख पाए जो खुला से होना ने कीते, खुला से चलो तो उन्हों कन्विक्शन नहीं है, लॉर्नेस बिशनी ने तो उन्हों चूट बोलता कि जी मैं राजस्थान दी जेल सी, मैं दिली दी जेल सी, मैं पंजाब दी जेल सी, किते भी बोलता तो उसी कन्विक्शन नहीं हो, लेकि तु कि अमेरिका दे विच, इंगलेंड दे विच लौरेंस विशनुदिया कॉला लग रही हैं ने, रंगदारी फ्रोती दी ना सिर्फ वसूलियां किते हैं जा रही हैं बलकि कारोबारियां दे, गायका दे, करा दे, बाहर गोड्य चल रही हैं हून, ते एक ख़बरा आ रही है हाई कोट दे बीचे सुनवाई दूरान किसी ने तथ पेश नहीं किता कि गुजरादी जेल दे बीचे लॉरेंस विश्णोई नो लजाया जान दा ते ओधे मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेर्स दे आउटर दे तहत एक साल तक रहन लेके हा जान दा है उस दी किसी भी अडालत दे विच सुमोटो नोटिस लेके जिन्नी कारवई जो दूरी समरथा कारती लेकिन उननों चार कदम अग्गे जान दी लोड सी एक जेहा सिस्टम है जेहे पुलस दे सीनियर मोस्त अधिकारी ने जो की पड़दा पान दी कोशिश कर दे पएने गा और वियादव साब वर गे मै बाई नेम केहना इस तरीके दे सीनियर दे कारी जो की कमेटियां बना के कामनों मिटी कर देने ओ एक कबर आप दी बड़ी वड़ी कोशिश कर रहे थे डे वन तुई आपा दास्ता सी कि इस केस दे मिच कबर आप होएगा थे ओही खोया बहुती नामोश थे बहुती जन्देने लडाईयां होंदियाने गैंस्ता दे कतल हो जन्देने ओर नमे मुकद में खड़े हो जन्देने जेलां दे विच जो इंटर्व्यूस कंड़ां हो जन्दियाने एक नमा चैप्टर खड़ा हो गया फुरी दी पुरी डिरेक्शन ही बदल जाती है अटा साधी सिस इस पक्तोराने एनने सालना तो एक्टिंग डीजीबी वलाके रख्या होया है उस दे होंदया होया ए हाल है पंजाब पुलस था ओ पंजाब पुलस जिसने पंजाब दे विच्चों खाड़कुवाद अतवाद वखवाद जोमर जी कहलो ओशनू खतम कारता जड़ तो खतम का इस पिछे माडी नियत का सूर ना थे एत्हे मुद्धा सिर्फ पंजाब ना नहीं है पूरे देश दी सरकारे किंदर सरकार नो Sahana है ठाहिएं उच्चों थे बिचरे मोबाईल फोन दी दूरबरतों दा केरी सी जोड़के उननों इक अत्वादी दर्शाया गया है उस NIA नों आज की इस मामले दे विच किसी तो पुचकिच करन दी लोड नहीं है कि NIA नों इस मामले दे विच इंटरफेर करन दी आंदी लोड महसूस नहीं होनी चाहिए थी जी एक टुकुमा केस ए नैशनल इन्वेस्टिगेशन एजनसी ले भी नहीं है जे पंजाब सरकार या पंजाब पुलस दे सो कॉल्ड काबलता हुन मैं नहीं कहांगा जे पंजाब पुलस दे जेड़े अफसर है कि ने जे ओना दी नियत इस मामले दी गहराई तर सचाही तक पहुंचे दी नहीं है पंजाब पुलस दे अफसरा ने माया तर तर तया गाल कराऊओ पंजाब पुलस दी काबलता है न शक्सी तर न अज है मैं ए जाणदा है पंजाब पुलस दे मैं असिस्टेंट साथ इंस्पेक्टर तो लेकर आज ए एएईजी डी इएईजी एससिपी पदण्दे अजेहे अफसरानुवी जानदा है, जो कि इस मामले दे विच, कुछ कैंटें दे विच, दुद दा-दुद ते पाणी दा-पाणी कार सकते हैं, तो थोड़े ही हेठाओं काम कार रहे हैं, लेकि तुस्यों नोगे जिम्मवारियां दऊंगे नहीं, क्योंकि थोड़ी नियत नहीं है, ते पगवांतमान squarely is responsible for this thing, being the head of the government, being the home minister, being the jail minister, being the chief minister, पगवांतमान ली एक बहुती शर्म दीगाल है, shame on Punjab government for this cover-up, for this major lapse, इसे नोट दोते माज इसे रिपोर्ट नोगे राम दांगा, बाकि जे संबभ होया, मुनासब होया, इंट्रिव्यू कित्थे हुई, कद दो DGP जांच करनगे, ता काटी लेंगे, लेकिन जे तोड़े हाथ खड़े ने, ता फिर कोई ना कोई तरीका निकले आंदा, साच दे बाहर निकलनदा, ते रब करेगा, ओ तरीका निकले आएगा, खेरेड़ना बड़ा इशू नहीं है, हाँ, एक चांदे जांदे चीज जबाना ते माडा सर पहेगा, उस पॉंट अफ यू नाल उगालबाद शहर रेलेवेंट है, लेकिन इस इंट्रव्यू दे बीच एक पोटेंशल एविडेंस भी छुपया हुए है, सिद्धू मुसेवाला कतल केस, हाला कि लॉरेस बिश्णोई ने इस इंट्रव्यू दे जड़ा दोश है, उस दो स्थापत कीता जा सके, उसने अपने अपने बड़े तरीके देना चला, की देना बचाये इस इंट्रव्यू दे विचे, क्रेडिट भी लिया है, उस पूरे दे पूरे मर्डर दा, लेकिन नाल देना ले भी साफ करता कि मैंनो ता पता है नहीं सी क कॉंस्पिरेसी की हुई, गोल्डी भाई ने किताया करवाया जो भी सी, एनिहोग, लेकिन इस इंट्रव्यू दे विचे इक पोटेंचल है, मैं नहीं समझना ते मैंनो नहीं लगना कि इस इंट्रव्यू नो किसे भी सोचल मीडिया प्लाटफॉर्म तो हटान दी लोड है, ठीक है, ए इंट्रव्यू के नजायाज इंट्रव्यू सी, जो की सही तरीके देनाल नहीं लिया गया, लेकिन डिस्पाइट ओल डैट इस इंट्रव्यू दे विचे, सिद्धू मुसे आला दे कतल दा इरादा है, उस दी मंशा, उस दा जिनू कहाँ सकते हैं कि मोटिव हटाए जान दी लोड़ा है, खेर जे पंजाबते हराणा हाई कोट मान देने कि इस इंट्रव्यू नो हटाना है, वो हटा सकते हैं, समराथ ने उना दा ओडर मनना पहना है, लेकिन एस तरीके दे इंट्रव्यू नो तुसी हटाओ ना तुसी इपनी विवस्था नो सुदा कर रहे हो, अदालता दे विच खड़े हो के, माने ओक जाज सा बसी एफाई या रेजिस्टर कर दीए, पि तुसी दुद पिंते बच्चे हो, पुलस दे अड़े अफसर होके, थो नो ये नी पता कि इस मामने बेच एफाई आता, उसे दिन दर्ज हो जानी चाहिए सी, जिस प्रोसिक्यूशन पाख उसनों अपने तर्क दे नाल जोड सकता है, तुसी उन्हों कहरे भी इस इंटर्व्यू नों भी डिलीट कर दो, हले कि इंटर्व्यू ने ता हट नहीं जाना, पबलिक डुमेन दे बिच चुप आमें हट जाए, लेकिन इंटर्व्यू ता सेव रह ति माने हो, उन्हों हाईक़ण चलो अपने विजिडम दे पीचे फैसला सुनाता, कहने देने की वीडियो नों ते इंटर्व्यू नों डिलीट किता जाएगा, छीक है हाईक था फैसला है, उसनों ता मानना नहीं पहना है, इस इंटर्व्यू नों डिलीट करना भी कोई हा समराथ होना चाहिए अदालता नूँ बाकि इस नवी बनी स्पेशल इंवेस्टिकेशन टीम नूँ गुड लख है बेस्ट अफ लख है हलांकि ए अफसर तुसी ये सोचो कि जे इस सिट ने तत कड ले या उनने सचाई कड ली हाई कोट दे निर्देशन या हाई कोट दी मॉन पंजाब पुलस दे टॉप मोस दे अफसर जिना ने अठ महीं ने कुछ नहीं किता ओना दे हेठा आण वाले अफसरा नूँ ये जांज नो दुबारा देता गया है खैर आई विश दिश स्पेशल इंवेस्टिगेशन टीम वेरी बेस्ट अफ लुक विश देम आल दा बेस्ट प्रबोध कुमार चांता बहुत कुछ कार सकते ने ते मान्यों हाई कोट दा जे सूपरविजन होएगा ता तैन वी शुट स्टिल एक्सपेट की कुछ असलियत सक्चाई ते ताथ जरूर बाहर आणगे इस रिपोर्ट नो मैं अथी करदा वाइंड आप जी तुसी अपने कोई टिपणियां बिचार हों ता जरूर कमेंट सेक्शन दे मिच सांजे करो फेर होगी मलाकात एक होर बड़ी रिपोर्ट लाएके खुलासा लाएके बहुत ज जल्दी मिल दें